जब साधूं की अत्याएं हो रही हूँ जब वर्तों के गले कट रहे हूँ और वलातकारियों का पता नहीं लग रहा हो तो हिंदुत का एजेंडा और विकास का एजेंडा ये दो बाते हैं जो प्रोजेक्शन पूरे देश में नरेंदर भोधी जी ने अपना करने की कोशिस क कि मैं अपने मोटा भाई को में उनको मोटा भाई कहती रही हूं मैं उनको 73 से जानती हूं मुझे उनके वारे में अच्छी तरह से मालूम है मैं ऐसा मानती हूं कि नरेंदर भोधी जी विकास पुरुष नहीं है विनाश पुरुष और उन्होंने गुजरात का विनाश किय हैं और बोजु जिदी पी का दावा कर रहे हैं वो फर्जी ये वो जो बी-ट क्दावा कर रहे हैं कि भावर्टी लाइन लोगों की संख्या है मैं नरैंद भोजी विनाश हुआ इसे लिए ना हिंदुत्वत ना रोटी ना राम ना रोटी गुजरात को दोनों ही नहीं मिले को विनाश पुरुष से मुक्ति दिलाई जाए भाजय पाकी थी 89 तक कि लोग हमको चिंटे से भी चुना नहीं चाहती थे साधू को डरा नहीं सकते हैं लेकिन साधू भी समाज के लिए अपना कंसरन तो रखता है और मैं आपको बताओ नहीं ऐसा शोक और ऐसा भाई मतलब ग्रीफ और फिर मैंने खुद गुजरात में नहीं देखा कभी मैं तो आश्यरी चक्रिक हूं कि ये नरेंद्य नोदी ने क् दिया इसलिए मैंने उनका नाम विकास पुरुष्ट की जिए विनाश पुरुष्ट इसलिए तो रखा है मुझे लगता है कि मोदी को जो बहुत बड़ा बना दिया है ये मीडिया ने गुब बारे में हवा भर दी है और इसलिए हवा भी आपकोई निकालनी पड़ेगी क् कि हवा आपने हरी है